Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर जो है डाउट क्लियरिंग को लेके। जी हाँ, ये वीडियो लेक्चर में हम क्लियर करेंगे आप सभी लोगों का डाउट जो कि हो सकता है किस बारे में, metropolitan और जुडिशियल magistrate के बीच में क्या फर्क है सर, इसके बारे में। अब आप में से पहले लोग या कुछ लोग स्टार्टिंग में यही बोल देंगे कि सर ये तो हमें ऑलरेडी पता है। ये बात सच है, अगर आप बेयर एक्ट के कुछ शुरुआती पन्नों को पलटेंगे, शुरुआती सेक्शंस को अच्छे से पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में डाउट नहीं आएगा। ऑल्दो ये डाउट कई लोग के दिमाग में रह जाता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि रिसेंटली मैं क्लास ले रहा था सी आर पी सी की, वहां पे एक बच्चे ने मुझसे डाउट पूछा कि सर जुडिशियल magistrate और metropolitan magistrate के बीच में फर्क क्या है। और तब मेरे दिमाग में क्लिक किया कि हाँ, ऐसे कई बच्चे होंगे जो शुरुआती सेक्शंस को क्या कर देते हैं, स्किप कर देते हैं और हम सीधे जंप करते हैं मेजर पोर्शंस की तरफ। और जब हम वहां डिटेल में पढ़ रहे होते हैं तब हमारे दिमाग में कभी कभी बीच में पढ़ते पढ़ते क्लिक कर जाता है कि सर इसके बीच में फर्क क्या था, ये तो हमें पता ही नहीं है। तब आप थोड़ा पैनिक करते हैं, आगे पीछे सेक्शंस को पलटते हैं और चीजें मैसअप होती हैं। इसीलिए ये वीडियो लेक्चर में लेके आया, बड़ा शॉर्ट वीडियो लेक्चर है ये, जिसमें हम डाउट क्लियर करेंगे किस बारे में, metropolitan और जुडिशियल magistrate के फर्क के बारे में। इस वीडियो लेक्चर में हम और क्या डील करने वाले हैं, इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे डिफरेंस के बारे में और magistrate क्या होता है उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर के फॉलोअप में हम लेके आएंगे एक और वीडियो लेक्चर सी आर पी सी के अंडर में, जिसमें हम किस बारे में डील करेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे इस बारे में कि sir different type of criminal code C R P C के अंडर में कौन कौन से, और उसमें हम डिटेल में पढ़ेंगे कि कौन कौन से मजिस्ट्रेट्स हैं, कौन कौन से जजेस हैं, वो किस टाइप के ऑफेंसेस को डील करते हैं, कितनी मैक्सिमम पनिशमेंट दे सकते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, उनके सारे फीचर्स के बारे में। फिलहाल इस वीडियो लेक्चर को शुरू करते हैं और समझते हैं कॉन्सेप्ट किसका, metropolitan magistrate और जुडिशियल magistrate के बीच के डिफरेंस का। ठीक है सर, तो जैसा कि आपको पता है हमारे वीडियो लेक्चर का इकलौता फीचर और सबसे मेन फीचर जो है वो ये है, पहला फीचर जो है वो ये है कि हम शुरुआत किसी भी चीज को स्क्रैच से करते हैं। तो हम सबसे पहले क्या समझने की कोशिश करेंगे, मीनिंग को डिकोड करेंगे, मीनिंग को। और मीनिंग क्या कह रही है, मीनिंग ये कह रही है कि ये एक ओल्ड फ्रेंच वर्ड था, किस नाम का, मजिस्ट्राट नाम का। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मजिस्ट्राट नाम का एक ओल्ड फ्रेंच वर्ड था जिससे इजाद हुआ कौन सा वर्ड, magistrate, जो हम आज पढ़ रहे हैं हमारे सी आर पी सी में लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या था, civil officers in charge of administrating laws, यानी कि वो सिविल ऑफिसर्स, वो सिविल सर्वेंट्स जिनके पास चार्ज हो लॉ को एडमिनिस्टर करने का एक पर्टिकुलर एरिया गिवन में। यानी कि अगर हमें ये सिर्फ बताना हो कि magistrate शब्द को एक्सप्लेन करना हो तो magistrate शब्द जो है वो निकला मजिस्ट्रेट शब्द से, और जिसका ओरिजिनली मीनिंग ये था उन सिविल ऑफिसर्स के बारे में जो कि एडमिनिस्टर करते हैं लॉज को। ठीक है सर, अब ये तो हो गई भाई हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव। प्रेजेंट पर्सपेक्टिव क्या है, प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव क्या है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव ये कह रहा है कि जो magistrate होते हैं वो और कोई नहीं, वो सिर्फ वो लोग हैं जो डील कर रहे हैं लीगल मैटर्स को, कहाँ के, डिस्ट्रिक्ट डिवीजन और सब डिवीजन के।
पहला क्वेश्चन यहीं से उठ गया कि सर डिस्ट्रिक्ट डिवीजन और सब डिवीजन का मैटर्स तो जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं या जो सेशन जज होते हैं वो भी डील करते हैं, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट के तो सेशन जज होते हैं, ये बात सच है। लेकिन जब हम टाइप ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स में पढ़ेंगे तब हमें ये पता चलेगा कि जो डिफरेंट टाइप ऑफ कोर्ट्स हैं, यानी ये डिफरेंट जो मजिस्ट्रेट्स हैं, ये किसके अंडर में होते हैं, सेशन जज के अंडर में होते हैं। इसीलिए अभी के लिए केवल स्क्रैच की अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए हम सिर्फ इतना समझ लेते हैं कि जो magistrate होते हैं उनका जुरिस्डिक्शन होता है डिस्ट्रिक्ट डिवीजन या सब डिवीजन का। ठीक है सर, और क्या है इसके बारे में जानने लायक, magistrate के बारे में शुरुआत में समझने के लायक कि ये मेनली डील करते हैं माइनर ऑफेंसेस को, यानी कि जो magistrate होते हैं वो मेनली डील कर रहे हैं माइनर ऑफेंसेस को। माइनर ऑफेंसेस मतलब जिनकी सज़ा ज़्यादा नहीं होती है। अब यहाँ से फिर एक सवाल उठ गया कि सर जो चीफ जुडिशियल magistrate होते हैं वो तो ज़्यादा सज़ा को भी डील करते हैं। ये बात सच है कि वो ज़्यादा सज़ाओं को डील करते हैं, लेकिन अभी की अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए, यानी कि जो मेजॉरिटी ऑफ जो मजिस्ट्रेट्स है, जैसे कि J M F C, J M F C judicial magistrate first class, judicial magistrate second class, special metropolitan magistrate, metropolitan magistrate, इनकी जो सजाएं हैं वो कम होती हैं। इसलिए ऐसा आमतौर पे माना जाता है कि वो आप अगर आप उसको कंपेयर करो हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से, तो वो any sentence given under law तो नहीं दे सकते ना। इसीलिए हम मानते हैं कि जो माइनर ऑफेंसेज हैं, जिनकी सजा कम होती है, जिनको लेस सीरियस क्राइम माना जाता है, उनके ऑफेंसेस को डील करते हैं कौन, magistrate. और इसके बारे में आगे हम कहाँ पढ़ेंगे, आगे हम पढ़ेंगे जो हमारा फॉलो अप लेक्चर आएगा जिसमें हम different type of criminal courts के बारे में बात करेंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ थोड़ी सी पिक्चर की क्वालिटी अगर गड़बड़ है तो आपको बेयर करना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। ये डील कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स के बारे में। हमें पता है कोर्ट ऑफ सेशंस होता है। एक मेरा क्वेश्चन आपसे कि यहाँ कोर्ट ऑफ सेशंस लिखा क्यों लिखा है, कोर्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट क्यों नहीं लिखा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट क्यों नहीं लिखा है। अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारा एक वीडियो लेक्चर देख सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, जिसमें डील किया गया है डिफरेंट टाइप ऑफ कोर्ट्स के बारे में। उसमें यह बताया गया है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट क्यों अलग होता है सेशंस कोर्ट से। ठीक है सर, ओके। तो यहाँ पे सेशन जज, एडिशनल सेशन जज और असिस्टेंट सेशन जज होते हैं। इसके बाद हमारा कंफ्यूजन यहाँ आ रहा है कोर्ट ऑफ जुडिशियल magistrate में। ये एग्जीक्यूटिव magistrate कौन होते हैं इसको हम अलग लेक्चर में बताएंगे। अभी हम डील कर रहे हैं कोर्ट ऑफ जुडिशियल magistrate में, और हमारा डाउट यहीं पे है कि सर ये जो लिखा हुआ है metropolitan एरिया के लिए chief metropolitan magistrate, additional metropolitan magistrate, metropolitan magistrate, और यहाँ पे लिखा हुआ है chief judicial magistrate, judicial magistrate of first class, judicial magistrate of second class. तो हम इसी डाउट को अभी आपके लिए क्लियर कर देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो लेक्चर में। तो पहला डाउट क्या है वो आपका मैं क्लियर कर देता हूं कि क्या जुडिशियल magistrate और metropolitan magistrate के बीच में कोई फर्क है क्या? नहीं है। जुडिशियल magistrate और metropolitan magistrate के बीच में इन टर्म्स ऑफ पावर कोई फर्क नहीं है। फर्क सिर्फ इतना है कि ये दोनों अलग एरियाज को डील करते हैं। क्या मतलब, पहले इसको पढ़ लेते हैं। There is no difference in terms of special powers and features between metropolitan और जुडिशियल magistrate, यानी कि metropolitan magistrate और जुडिशियल magistrate के बीच में इन टर्म्स ऑफ पावर कोई डिफरेंस नहीं है, यानी उनके पास कोई एक्स्ट्रा पावर है नहीं है। अगर आप सी आर पी सी को शुरुआती सेक्शंस को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कई जगह रेफर किया गया है same as judicial magistrate. Metropolitan magistrate के बारे में बताते वक्त बोला गया सेम एज जुडिशियल magistrate, यानी कि कोई अलग पावर नहीं दी गई है। अगर सर अलग पावर नहीं दी गई तो दोनों में फर्क की क्या है? फर्क क्या है वो मैं बताता हूं। अगर आप सेक्शन एट सी आर पी सी का खोलेंगे तो वो डील कर रहा है metropolitan magistrate के बारे में। अगर आपके पास बेयर एक्ट अभी है तो आप उसको पढ़ सकते हैं या आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। तो वो सेक्शन एट क्या कह रहा है उसको पढ़ते हैं। सेक्शन एट के हिसाब से कोई भी metropolitan एरिया उस एरिया को कहा जाएगा जो कि पॉपुलेशन होल्ड करता है कितनी, वन मिलियन से ज्यादा। वन मिलियन मतलब ए, दस लाख से ज्यादा, यानी कि कोई भी ऐसा एरिया, कोई भी ऐसा शहर जो कि स्टेट ने डिक्लेयर किया हो कि वो एक डिवीजन है, वो एक शहर है, उस पर्टिकुलर डिवीजन का, उस पर्टिकुलर शहर का, उस पर्टिकुलर सिटी का जो पॉपुलेशन है वो कितना हो, दस लाख से ज्यादा हो, तो वो metropolitan एरिया मान लिया जाएगा। और जैसे ही उसकी पॉपुलेशन दस लाख से ज्यादा होगी, स्टेट गवर्नमेंट बाय नोटिफिकेशन जो लिखा हुआ है डिक्लेयर करेगी उसको एज अ metropolitan एरिया। उसके बाद वहां पे जो मजिस्ट्रेट्स होंगे वो कहलाएंगे क्या, metropolitan magistrate. अब उसमें हायरार्की क्या है वो हम आगे देखते हैं। फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि कोई ऐसा शहर जिसकी पॉपुलेशन दस लाख से कम है वहां पे होते हैं जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स, और कोई भी ऐसा शहर जिसकी पॉपुलेशन दस लाख से ज्यादा हो तो वहां होते हैं metropolitan magistrate. ठीक है सर, अब इसके बारे में और क्या है, सेक्शन एट के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। अब जब पढ़ ही रहे हैं तो इसमें और भी चीज लिखी हुई है कि बॉम्बे, कैलकाटा, मद्रास एंड अहमदाबाद, इन चार सिटीज को माना गया था metropolitan एरियाज जब इस कोड का कमेंसमेंट हुआ था, यानी कि C R P C nineteen seventy nineteen seventy, ये आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कौन सा ईयर है। तो उसमें जब ये कोड बना तब बॉम्बे, कैलकाटा, मद्रास और अहमदाबाद को ऑलरेडी माना गया था क्या, metropolitan एरिया, यानी कि वहां पे ओरिजिनली जो है magistrate जो थे उनको किस नाम से एड्रेस किया जा रहा था, metropolitan magistrate के नाम से एड्रेस किया जा रहा था। अच्छा, अब एक सवाल उठता है कि अगर पॉपुलेशन डिक्रीज हो गई तो, ये भी आपको सेक्शन एट में मिलेगा अगर आप पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको अभी बता देता हूं कि इन केस मान लीजिए किसी शहर की पॉपुलेशन दस लाख से घट के आठ लाख हो गई, तो उस केस में उसका metropolitan एरिया का जो टाइटल है वो state government by notification declare कर देगी कि अब वो एक metropolitan एरिया नहीं है, यानी कि एक परमानेंट एंटाइटलमेंट नहीं है। यहाँ पे जब तक आप उस पॉपुलेशन को होल्ड करेंगे तब तक आप metropolitan एरिया कहलाएंगे और magistrate आपके metropolitan मजिस्ट्रेट्स कहलाएंगे। इसके साथ ही साथ एक और जानने लायक बात यह है, पहला डाउट आपके दिमाग में यह आएगा कि अगर कोई एरिया जहाँ पे केस चल रहा है ऑलरेडी, वो पहले metropolitan था, फिर वो एकदम से वहाँ पे नॉन metropolitan एरिया हो गया, इसका मतलब वहाँ पे जुडिशियल magistrate आ गए, तो उस केस में क्या होगा? तो वहां पे प्रिसाइसली लिखा हुआ है सीआरपीसी में कि जो केस उस वक्त चल रहे होंगे उस metropolitan एरिया में वो metropolitan magistrate के अंडर में ही चलेंगे, ऑल्दो जो नए केसेस रजिस्टर होंगे वो जुडिशियल magistrate के अंडर में रजिस्टर होंगे। इसके साथ ही साथ और भी कई चीजें हैं कि स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो कुछ एरिया को ऑल्टर करके कर सकती है कि वो metropolitan एरिया के अंडर में ना आके किसी जुडिशियल magistrate या दूसरे सेशन डिवीजन के अंडर में आएगा, लेकिन वो इतना बड़ा एरिया ऑल्टर नहीं कर सकती जिससे कि metropolitan एरिया की पॉपुलेशन इतनी डिक्रीज हो जाए कि वो metropolitan एरिया ही ना रहे। ये हम किसी और सेपरेट वीडियो लेक्चर में डिटेल में डील करेंगे। अभी हमें सिर्फ फर्क इतना समझना है कि वन मिलियन से ज्यादा की पॉपुलेशन वाले शहर कहलाते हैं metropolitan एरिया और कम वाले में होते हैं जुडिशियल magistrate. ठीक है सर, अब चूंकि हमने अब पढ़ ही लिया है इतना कुछ तो देख भी लेते हैं कि क्या फर्क है। तो मैंने आपको जैसा बताया कि दोनों के बीच में इन टर्म्स ऑफ पावर और फीचर्स कोई ज्यादा फर्क नहीं होता है, ऑल्दो जुडिशियल magistrate का नंबर थोड़ा ज्यादा होता है, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। जैसे कि metropolitan और जुडिशियल magistrate में सबसे ऊपर कौन होता है, चीफ, यानी कि कोई सिटी जिसका पॉपुलेशन वन मिलियन से कम है वहां पे होंगे कौन, चीफ जुडिशियल magistrate. और जो सिटी का पॉपुलेशन metropolitan एरिया के अंडर में आ रहा है, एक मिलियन से ज्यादा है, वहां पे होंगे चीफ metropolitan magistrate. ठीक है सर, चीफ metropolitan magistrate के नीचे काम कौन कर रहा है, metropolitan magistrate. Chief judicial magistrate के नीचे काम कौन कर रहा है, जुडिशियल magistrate फर्स्ट क्लास। उसके बाद चीफ metropolitan magistrate के साथ और कौन काम कर रहा है? स्पेशल metropolitan magistrate. और सी जे एम के नीचे काम कर रहे हैं जुडिशियल magistrate फर्स्ट क्लास और जुडिशियल magistrate सेकंड क्लास। इसके साथ दो स्पेशल भी होते हैं, यानी कि स्पेशल जुडिशियल magistrate जो कि सी जे एम के नीचे काम करते हैं और स्पेशल metropolitan magistrate जो कि काम कर रहे हैं chief metropolitan magistrate के साथ। इसके साथ ही साथ एडिशनल भी कुछ होते हैं, लेकिन अभी इसको हम कॉम्प्लेक्स नहीं बनाने के लिए केवल कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए समझना था तो हमने समझ लिया। सी जे एम कहा जाता है किसको? चीफ जुडिशियल magistrate को। सी एम एम कहा जाता है चीफ metropolitan magistrate को। इस नाम से तो हर कोई जानता है। जे एम एफ सी सबसे कॉमन नेम है, कोर्ट में सबसे ज़्यादा यूज होता है जुडिशियल magistrate फर्स्ट क्लास। तो ये था हमारा एक वीडियो लेक्चर कंप्लीट, जिसमें हमने हमने आपको एक फ़र्क समझाया किसके बारे में, metropolitan और जुडिशियल magistrate के बीच के फ़र्क के बारे में। I hope आपका ये डाउट अब क्लियर हो गया होगा, अब आपको इस बारे में कोई डाउट नहीं रहेगा। अगर अभी भी आपके दिमाग में कोई कॉन्सेप्ट बिल्डिंग का डाउट है या अगर आपको किसी और टॉपिक पे कोई डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ मैं एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा जुडिशरी और ए डी पी ओ एस्पिरेंट्स के लिए कि Competition Community का बिलासपुर सेंटर जो कि मंगला चौक पे है वो सिविल जज की हमारी बैचेस को शुरू कर चुका है। ट्वेल्थ ऑफ सितंबर से यहाँ पे सिविल जज की बैचेस शुरू हो गई हैं और साथ ही साथ ए डी पी ओ की बैचेस भी शुरू हो गई हैं। तो अगर आपके दिमाग में कोई भी क्वेरी है और थोड़ा भी इंटरेस्ट है तो आप हमारी वेबसाइट पे या हमारे दिए गए नंबर्स पे या हमारे सेंटर को विजिट करके अपने एडमिशन प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं या अपनी क्वेरीज को क्लियर कर सकते हैं। I hope ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।